जय हिंद साथियों। तो फ्रेंड्स आज इस वीडियो में हम बात करेंगे AMD रिक्रूटमेंट के बारे में। हाँ फ्रेंड्स, आप सभी को हम बता दें कि काफ़ी सारे कैंडिडेट को डाउट है ओबीसी को लेकर के। सबसे बड़ा इशू है फ्रेंड्स यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट का। जो भी कैंडिडेट जो भी स्टेट से हैं उनका यदि Admit Card आ गया है तो उनके लिए वीडियो काफ़ी हेल्पफुल है। और जो भी स्टेट का अभी तक Admit Card जारी नहीं किया गया है उन सभी के लिए और बेनिफिट है, क्योंकि उनके पास समय है और वो अभी से भी अप्लाई करके जो है फ्रेंड्स अपना बना सकते हैं कास्ट सर्टिफिकेट। तो चलिए आप सभी को हम फ्रेंड्स पूरे डिटेल्स में बताते हैं कि आपका जो है कास्ट सर्टिफिकेट किस Format में होनी चाहिए और क्या आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट है सेंट्रल गवर्नमेंट का है या स्टेट गवर्नमेंट का। काफ़ी सारे कैंडिडेट को ये भी डाउट है कि क्या स्टेट गवर्नमेंट का जो है मेरा कास्ट सर्टिफिकेट चल जाएगा या सेंट्रल गवर्नमेंट का चाहिए। और काफ़ी सारे कैंडिडेट का ये भी डाउट है कि जो है कास्ट सर्टिफिकेट जो है कितना साल का वैलिड होता है। काफ़ी सारे कैंडिडेट बोल रहे हैं कि मेरा कास्ट सर्टिफिकेट एक्सपायर हो गया है, तो क्या हम, मेरा जो है वहाँ पे फिजिकल के बाद हमको वहाँ पे बाहर कर दिया जाएगा। तो आज के इस वीडियो में आप सभी को फ्रेंड्स हम पूरे जो है डिटेल्स में बताएंगे कि आपका कास्ट सर्टिफिकेट किस Format में होनी चाहिए और आपका जो है कितना साल पुराना आपका कास्ट सर्टिफिकेट वहाँ पे चल जाएगा। तो फ्रेंड्स यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन घंटी का प्रेस कर दीजिएगा, ताकि आने वाले जो भी अपडेट है AMD की तरफ से उसका आपका पल पल का अपडेट जो है फ्रेंड्स आप सभी को हम देते रहें। तो फ्रेंड्स आप सभी को हम बता दें कि सबसे बड़ा फंडा यहाँ पे है फ्रेंड्स कास्ट सर्टिफिकेट को लेकर के, ठीक है, यानी कि काफ़ी बड़ी इशू हो जाती है कास्ट सर्टिफिकेट को लेकर के। और ज़्यादा करके एस सी एस टी वाले जो कैंडिडेट है, एस सी एस टी वाले और ओबीसी वाले कैंडिडेट, इन लोगों का सबसे बड़ा इशू है, ठीक है। अब इसी इशू क्यों है बड़ा, तो फ्रेंड्स ये लोग का जो है एज रिलैक्सेशन लेना है, यानी कि जो भी कैंडिडेट है ओबीसी से उनका यदि एज, ठीक है फ्रेंड्स, तीन साल का छूट ले रहे हैं तो उनको ओबीसी जो है कास्ट सर्टिफिकेट बहुत ज़रूरी है। यदि उनका ओबीसी सर्टिफिकेट में कोई भी त्रुटि पाया जाता है या एक्सपायर है तो उनको फाइनली वहाँ से जो है बाहर कर दिया जाएगा, क्योंकि यहाँ पे गवर्नमेंट आपको रिलैक्सेशन दे रही है, ठीक है। और एस सी एस टी वाले कैंडिडेट का सेम वही कंडीशन है, पाँच साल का छूट मिलता है। यदि इसमें कोई भी त्रुटि होता है फ्रेंड्स, आपका मिसमैच भी पाया जाता है तो आपको वहाँ पर फाइनली बाहर कर दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स आप सभी को हम बता दें कि जो भी कैंडिडेट नॉन क्रीमिलियर यानी कि NCL, जो भी कैंडिडेट NCL certificate मतलब अपना बनवा लिए हैं उन लोगों के लिए अच्छा है। जो भी कैंडिडेट अभी तक नहीं बनवाए हैं वो जल्द से जल्द आप जो है अपना अप्लाई कर दीजिए, ठीक है। आपका जो है फ्रेंड्स दस से बारह दिन के अंदर में बन करके आ जाता है। और आप सभी को किस लेवल का बनवाना है तो फ्रेंड्स आपका जो है सेंट्रल गवर्नमेंट का यहाँ पे चलेगा, क्योंकि आप सभी को हम बता दें कि सेंट्रल गवर्नमेंट का जॉब है तो आपका सेंट्रल गवर्नमेंट का ही यहाँ पे जो है चलने वाला है, ठीक है। तो फ्रेंड्स फाइनली यहाँ पे आप लोग समझ सकते हैं।
तो फ्रेंड्स फाइनली आप लोग यहाँ पे समझ सकते हैं कि आपका यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट का नहीं चलेगा। अब यहाँ पे एक कंडीशन और है कि काफ़ी सारे कैंडिडेट को डाउट है कि, कि हिंदी में जो है Format चाहिए इंग्लिश में। तो फ्रेंड्स आपका हिंदी में भी है यदि आपका Format तो चल जाएगा और इंग्लिश में भी है तो और बेटर है। बट यहाँ पे इंग्लिश को फ्रेंड्स जो है Format में आ, जो है दिया था नोटिफिकेशन में भी आपको मेंशन किया हुआ था वहाँ पे कि किस Format में आपका जो है ओबीसी एनसीएल सर्टिफिकेट होनी चाहिए नॉन क्रीमी लेयर, ठीक है। बट हिंदी पे भी चल जाता है, कोई दिक्कत का सीन नहीं है आपके पास, ठीक है। तो काफ़ी कैंडिडेट का फ्रेंड्स डाउट है कि मेरा तीन साल से ज़्यादा हो गया है, मेरा ओबीसी जो है काफ़ी पुराना है, 2019 का है, 18 का है। तो फ्रेंड्स आप सभी को यहाँ पे कोई दिक्कत होने वाली नहीं है। यदि आप लोग फॉर्म अप्लाई करते समय अपना ओबीसी सर्टिफिकेट लगाए हुए हैं उसको भी लेकर के जाना होगा। और यदि एक्सपायर हो गया है, आपका वैलिड ख़त्म हो गया है, यानी आप सभी को बता दें कि तीन साल तक लगभग चल जाता है, ठीक है। तीन साल तक सेंट्रल गवर्नमेंट के जो भी जॉब है, यदि आप ओबीसी सेंट्रल लेवल का बनाए हुए हैं तो आपका चल जाएगा। और बाकी की जो स्टेट गवर्नमेंट का है वो स्टेट में ही, जैसे कोई स्टेट पुलिस का फॉर्म अप्लाई करते हैं तो वो मतलब मान्य होता है छः माह तक, ठीक है, एक साल तक भी चल चला जाता है, ठीक है। बट हम बता रहे हैं AMD का ये सेंट्रल गवर्नमेंट का जब है, यदि आपका तीन साल से ज़्यादा पुराना है ओबीसी सर्टिफिकेट या एससी एससी सर्टिफिकेट या ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट, तो फ्रेंड्स आप लोग जल्द से जल्द अप्लाई कर दीजिए। अब यहाँ पे फ्रेंड्स बात उठता है कि फॉर्म अप्लाई करते समय जो है अपना ओबीसी कोई और लगाए हुए हैं और हम न्यू अप्लाई करेंगे तो क्या ये जो है वहाँ पर चल जाएगा? हाँ फ्रेंड्स बिल्कुल चल जाएगा, बट आप सभी को दोनों लेकर के जाना होगा। यानी आप सभी को हम बता दें कि फॉर्म अप्लाई करते समय जो भी डॉक्यूमेंट आप लोग अपलोड किए हैं वो आप सभी को हंड्रेड परसेंट वहाँ पे लेकर के जाना होगा। और यदि आप अपलोड किए हैं और आपका ओबीसी एनसीएल सर्टिफिकेट एक्सपायर हो गया है तो फ्रेंड्स जो है आप न्यू वाले भी लेकर के जा सकते हैं बनवा करके, और पुराना वाले भी वहाँ पे लेकर के आप वहाँ पर जब वहाँ पे जा सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। एक और बात आप सभी को हम बता दें फ्रेंड्स कि काफ़ी सारे कैंडिडेट बोल रहे हैं कि मेरा फॉर्म अप्लाई करते समय नाम में मिसमैच हो गया है, मैट्रिक के जो सर्टिफिकेट है इस उसके अकॉर्डिंग मेरा नाम नहीं है या डेट ऑफ बर्थ में मिसमैच हो गया है, तो फ्रेंड्स आप लोग अल्फनामा वहाँ पे बना लीजिए, ठीक है। कोर्ट से बनता है एफिडेविट जिसको हम बोलते हैं, ठीक है। आप लोग बना करके ले जाएंगे तो वहाँ पे कोई दिक्कत आपका नहीं होगा, बट आपको एफिडेविट बनवा करके लेके लेकर को लेकर के जाना होगा कि मेरा ये नाम है, ठीक है। और मैट्रिक का आपका मार्कशीट भी रहेगा वहाँ पर, फॉर्म अप्लाई करते समय जो है अपना उसमें मैंशन कर देंगे कि त्रुटि हो गया है, ठीक है। तो फ्रेंड्स आप सभी यहाँ पे समझ गए होंगे। अब यहाँ पे बातें कर लेते हैं फ्रेंड्स कास्ट सर्टिफिकेट को एस सी एस टी वाले कैंडिडेट का और ई डब्ल्यू एस वाले कैंडिडेट का। तो एस सी एस टी वाले भी कैंडिडेट और ई डब्ल्यू एस वाले कैंडिडेट का भी फ्रेंड्स यहाँ पे जो है जो है सर्टिफिकेट उनका सेंट्रल गवर्नमेंट का ही लगेगा, ठीक है। स्टेट गवर्नमेंट का यहाँ पे नहीं चलने वाला है। यदि आपका हिंदी इंग्लिश दोनों में है, ठीक है, तो कोई बात नहीं, यहाँ पे चल जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स जो भी कैंडिडेट का ओबीसी अप्लाई नहीं हुआ है वो जल्द से जल्द अप्लाई कर दीजिए, एंड एक्सपायर हो गया है तो भी आप लोग जल्द से जल्द अप्लाई कर दीजिए, नहीं तो आपको बहुत दिक्कत होने वाला है। फिजिकल के टाइम आपको फिजिकल निकालने के बावजूद भी वहाँ से आप सभी को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में बाहर कर दिया जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स फाइनली आप लोग समझ गए होंगे। यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तब तक के लिए फ्रेंड्स जय हिंद।